क्योंकि किसी ना किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है कि आपके सामने सच लाया जाए और उस सच को बाकायदा एक्सपोज करके आपके सामने रखा जाए। और फिर उसके बाद भी अगर आप नहीं समझते हैं तो फिर यही कहा जा सकता है कि आप लोग या तो बुद्धू बना रहना चाहते हैं या आप लोगों को बुद्धू बनने में ही अच्छा लगता है। यानी कि आप एक अल्यूजन क्रिएट करके बैठे हुए हैं अपने सराउंडिंग में जिसके बाहर आप लोग नहीं निकलना चाहते हैं। मैं आज बात करना चाहती हूँ कि अभी चंद घंटे पहले एक सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल की जाती है जिसमें ये क्लेम करती है एक औरत कि काजी फ़ाइज़ ईसा का बेटा आ गया है गेटविक एयरपोर्ट के ऊपर और वो काजी जो है वो काजी फ़ाइज़ ईसा वो अंदर छुप गया है एयरपोर्ट के अंदर क्योंकि वो शायद हमसे डर गया है, ब्ला ब्ला ब्ला। वो औरत इस तरह से क्लेम करती है और उसके बाद हमारे पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए so called dumb and numb लोग जो अपने आप को सहाफ़ी भी बोलते हैं, यूट्यूबर भी बोलते हैं एंड दुनिया भर के बैठे हुए लोग जो हैं वो उस औरत की बात को सच मानते हुए क्या करते हैं, उस फेक वीडियो को असली कंसीडर करके उसको खूब फैलाया जाता है और काजी फ़ाइज़ ईसा को मेलाइन किया जाता है। आप मुझे बताएं, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहती हूँ। मैंने उस औरत की कुछ रिकॉर्डिंग्स भी मेरे तक मिली है जो वो लाइव जाती है और उसमें वो क्लेम करती है अभी, यानी कि फोर्टी मिनट्स अगो, जिसमें वो कहती है, और वो वीडियो बाय the way वो टू थ्री आवर्स पहले वो अपलोड कर चुकी हुई है कि ये काजी फ़ाइज़ ईसा का बेटा बाहर आ गया है एयरपोर्ट से, इसको अम्बेसी के लोग लेके जा रहे हैं और ब्ला ब्ला ब्ला। और अब वो भी बाद में असल बात सामने आ गई है कि उस खातून ने डब की एक वीडियो के ऊपर जिसमें वो जो तहरीक इंसाफ का ही कोई एक बंदा है, पता नहीं उसका नाम जमील है असल में, तो वो उस बंदे औरत लोगों से पूछ रहा है कि क्या ये वो हैं, तो वो बंदा कहता है जी जी ये वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ये वो नहीं है। उसके ऊपर उस खातून ने अपनी आवाज़ डब की और उस वीडियो को ये कह के फैलाया कि ये काजी का बेटा है और इसको हमने पकड़ लिया है और इसका बाप अंदर छुपा हुआ है। अब इस झूठ को एक्सपोज करना किसी ना किसी का तो काम है, लेकिन आप लोग पाकिस्तानियों का तो ये है ही नहीं। मैंने पहले भी कह चुकी हुई हूँ कि ब्रेनलेस क्रीचर्स की तरह आपको जो शिट को चॉकलेट बना के खिलाया जाए आप उसको मन वन निगल जाते हैं। ये शायद आपका प्रोपेगेंडा उसको हवा दे रहा होता है तो आप उसको फैलाते हैं। अभी वो औरत इस वक्त तक एयरपोर्ट के अंदर मौजूद है और वो कह रही है कि मुझे पुलिस ने आकर काउंटर किया है और उन्होंने कहा कि हमारे पास इतला है कि तुम यहाँ पर केओस क्रिएट करना चाहती हो, यहाँ पर आने वाले किसी गेस्ट को नुकसान पहुँचाना चाहती हो, ब्ला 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 ब्ला। और कहती है खुद वो अपने मुंह से एडमिट कर रही है कि मुझे पुलिस ने थर्टी मिनट का टाइम दिया है आ, कि थर्टी मिनट तक तुम जिस अपने गेस्ट का इंतजार कर रही हो उसको रिसीव करो, अदरवाइज तुम्हें इस प्रेमिसेस को, एयरपोर्ट गेटविक एयरपोर्ट को तुम्हें छोड़ना है और तुम्हें वहां से बाहर जाना है। अब मैं आप तमाम लोगों से एक सवाल पूछती हूँ कि वो औरत अगर अभी तक गेटविक एयरपोर्ट के अंदर मौजूद है और वो उसमें कंटिन्यूसली आप लोगों को इंगेज करके कह रही है आ, कि ओहो एक आंटी आई है बाहर, उसका बेटा यहाँ पर आके कह रहा है आ, कि कि वो हाँ हाँ वो मेरे मेरी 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 फ्लाइट में ही वो काजी फ़ाइज़ ईसा है, वो भी बाहर आने वाला है। अगर वो अभी थर्टी मिनट्स गो कह रही है कि वो आने वाला है काजी बाहर, तो जो चंद घंटे पहले किसी नौजवान की वीडियो ये कहकर वायरल की गई कि ये qazifaizessa का बेटा है, उस झूठ का क्या? और फिर ये कह के फैलाया गया कि हमने पकड़ लिया है काजी को, काजी अंदर छुपा हुआ है। मुझे आप ये बताएँ, कोई फ्लाइट से अपने बेटे को अगर वो qazifaizessa अपनी मिसेस के साथ इकोनॉमी क्लास में बैठ के ट्रैवल करता है तो क्या वो qazifaizessa ये अफोर्ड कर सकता है कि वो अपने बच्चों को प्रोटोकॉल दे के एयरपोर्ट से निकलवा दे और खुद अंदर छुप के बैठ जाए? क्यों ओ imrankhan के कुछ चाहने वाले बाहर आ गए हैं और मैं उनको फेस नहीं कर सकता, मैं बाहर निकलूंगा वो मुझे डोनट मार देंगे, मुझे अंडे मार देंगे, मुझे टमाटर मार देंगे, तो मैं बाहर नहीं जा सकता। नो नो नो, मैं अब जब तक पूरी रात नहीं ढल जाती, वो लोग एयरपोर्ट छोड़ के चले नहीं जाते, मैं तब तक एयरपोर्ट के अंदर कैद रहूंगा। और मज़े की बात देखें कि बरतानिया के अंदर इतना बड़ा सिक्योरिटी रिस्क होता है और बरतानिया की पुलिस भी कुछ नहीं करती, ना मैनेजमेंट कुछ करती है, वो काजी को अंदर छुपे रहने देती है कि चार पाँच घंटे ये बुजुर्ग अपनी बीवी के साथ, जो बीमार बीवी है उसके साथ अंदर छुपा रहे, और बाहर जो वो सो कॉल्ड कोई वेट्रेस बाहर खड़ी है जिसका असल नाम नहीं आप लोगों को पता है, वो बाहर तमाशा कर रही है और वो आप लोगों के साथ टिकटॉक पे लाइव जाके आप लोगों को मामू पे मामू बनाई जा रही है। और आप लोगों में से किसी की जरूरत नहीं है, किसी के अंदर जरूरत नहीं है आ, कि आप उसको काउंटर कर सके, उससे सवाल कर सके। बाय the way ये वो वेट्रेस वही है जो कल रात को nawazsharif के घर के बाहर शायान अली की वालदा को उसने पुश किया, क्योंकि शायान अली की वालदा ने कहा कि इसने मुझे पुश किया। वहां पर मौजूद लोगों ने भी कहा कि यस इसने उसको पुश किया और वो गिरते गिरते बची हैं। उसके बाद पुलिस भी आई और उसके बाद शायान अली का बड़ापन था कि शायान अली ने कहा कि ये दोबारा भी हमारे अंदर आके घुस रही है, खड़ी हो रही है, तो इसको यहीं खड़ा रहने दे। आ, ये होती है अपब्रिंगिंग, ये होती है तरबियत। मैं पहले भी इसके ऊपर बात कर चुकी हुई हूँ कि डेफिनेटली शायान की वालदा को उस चीज़ का क्रेडिट जाता है कि इसके बावजूद वो औरत ने शायान की वालदा के ऊपर अटैक किया और उनको वहाँ से गिराने की कोशिश। वहाँ पर मौजूद लोगों ने कहा कि कह रहे थे this is my support, this is my support. एक तो उसकी प्रोनाउंसिएशन भी डिफरेंट है, खैर एनीवे। तो वो ये सारा ड्रामा करने के बाद एयरपोर्ट पे भी कहती है कि मैं दो बजे से एयरपोर्ट पे हूँ और अभी तक एयरपोर्ट पे हूँ, काजी नहीं आया, काजी नहीं आया। मतलब कोई वीडियो बन रही है उसके ऊपर डब करके आवाज़ें लगाई जा रही हैं, मैं उसे वो भी शेयर करूंगी। मैं अपने टिकटॉक पे तो शेयर नहीं करूंगी क्योंकि वो यूज़ मटेरियल मैं नहीं शेयर करती हूँ, बस शायद मैं भी मैं अपने एक्स यानी कि ट्विटर के ऊपर मैं ज़रूर शेयर कर दूंगी, क्योंकि यहाँ मैं वो प्लेटफॉर्म पे अपने नहीं शेयर कर सकती क्योंकि मेरा अकाउंट मोनेटाइज है and I don't want to post anything which is मेरी नहीं हो, आ, क्योंकि मुझे अपना अकाउंट है, मैं ओरिजिनल चीज़ें लगाना पसंद करती हूँ ना कि किसी और की। और उस औरत ने उस वीडियो को यूज़ किया आ, और उसके ऊपर अपनी आवाज़ डब करके ट्विटर पे डाली और उसने कहा कि ये काजी का बेटा है, ये देखें ये बाहर निकला है और हमने इसको पकड़ लिया और काजी अंदर छुपा हुआ है। तो ये औरत ने ऐसी ही एक हरकत आ, जब हिना आई थी इसने तब भी ऐसे की थी, अपनी आवाज़ डब करके आ, ये शो किया था कि मैं हिना के पीछे खड़ी हूँ और मैं हिना को ये बुली कर रही हूँ। तो ये है वो फेक प्रोपेगेंडा जिसको एक्सपोज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ज़रूरी होना भी चाहिए, किसी ना किसी को सामने आना चाहिए आ, कि कौन गलत है कौन सही है, क्योंकि आप लोग भेड़ चाल में हैं, बस गधों की तरह जो कोई कह दे उसकी बात पे बिलीव करके चल पड़ते हैं। हमारा काम है आप लोगों को समझाना। वैसे वो ज़ॉम्बीज़ को तो समझ नहीं आएगा क्योंकि ज़ॉम्बीज़ का तो दिमाग ही नहीं होता और जब ज़ॉम्बीज़ का दिमाग ही नहीं होगा तो उनके पल्ले कहाँ से बात पड़ेगी? है? पहले मुझे ये बताएं। जी वो आपकी बाजियां तो देखें ना घरों से बेघर होके बेचारियां फिर रही हैं, ना उनका कोई वारिस है ना कुछ उनका कोई जानने वाला है, वो भागी फिरती हैं कभी इधर सड़कों पे कभी उधर सड़कों पे, कभी ये के ऊपर इस तरफ कभी उस तरफ, और बस वो चला हुआ सिलसिला और चलाया हुआ उन्होंने सिलसिले और लगे हुए झूठ बकवास बोली जा रही है बोली जा रही हैं। जो औरत अपना असली नाम नहीं बता सकती वो वहाँ खड़ी होकर बता रही है qazifaizessa का बेटा मैंने पकड़ लिया है, और ख़ुद एयरपोर्ट में खड़ी होकर अभी भी क्लेम कर रही है कि मुझे पुलिस ने कहा है कि तुम निकलो इस एयरपोर्ट से, हम इंतजार करें अभी काजी बाहर आएगा। तो भाई चार घंटे पहले तीन घंटे पहले कौन सा काजी का बेटा निकल गया? मतलब काजी ने दो फ्लाइटें पहले अपने बेटे को दे के फ्लाइट पे पहले तुम पहुंच बेटा, वहां देखी कहीं कोई तहरीक इंसाफ के कोई लोग तो नहीं बैठे हुए डोनट लेके, तो जो मुझे डर लग रहा है तो तू बेटा पहले निकल और मैं बाद में पिछली वाली फ्लाइट से आऊंगा। आमीन। कसम से थोड़ा सा ब्रेन यूज़ कर लिया करें आप लोग। बड़ी शर्मिंदगी होती है कि आप लोगों ने पाकिस्तान छोड़ा है, लेकिन पाकिस्तान से छोड़ने के बाद अपना दिमाग लगता है पाकिस्तान में छोड़ के आ गए हैं और यहाँ पर बिना भेजे के घूम रहे हैं। क्योंकि मुझे लगता है कि इंसान जब ट्रैवल करता है एंड जब अपने वतन को छोड़ता है, दूसरे लोगों में उठता बैठता है, तो उसके अंदर अवेयरनेस बहुत ज़्यादा आती है हर चीज़ को परखने। वैसे ऐसे तो नहीं कहते ना कि हाँ, हमारे तो हदीस भी है कि कोई चीज़ जब तक आपके तक पहुँचे उसको पहले परख लें आगे फैलाने तक। लेकिन मजाल है कि अगर हम लोगों ने कभी सच को जानने की कोशिश की हो। हम तो सिर्फ यही कहते हैं कि जो मिल गया है बस प्रोपेगेंडा करने की जहाँ मिल रही है जगह उसको करो और छोड़ो पर सच क्या है झूठ क्या है ये किसने जानने की कोशिश करनी है, हमारा क्या लेना देना सच और झूठ से। आप मुझे बताएं। इसी तरह से मैं एक और टॉपिक।